ओ भाई।
और जैसी मैं ये चीज देखता हूँ ना, मैं समझ जाता हूँ यार अब मैं कुछ नहीं उखाड़ पाऊँगा। तो भाई लोग कैसे हो? तो यार welcome the back, back the welcome और स्वागत है आपका एक बिरान न्यू PUBG the mobile game play video में, जिसमें भाई तुम्हारे भाई लोग इस कदर फंसेंगे ना कि पूछो मत। मतलब आगे एक स्क्वाड, लेफ्ट में एक स्क्वाड, राइट में एक स्क्वाड, पीछे से गोली पड़ रही है और भाई घर के नाम पे एक खंडर में घुसे पड़े थे हम लोग। तो हाँ यार गलत सीन दबा के होने वाले हैं, लेकिन फिलहाल पोचन की आ रखे हैं और यहाँ पे बंदे उतर रखे हैं। यार मैं क्या अकेला ऐसा बंदा हूँ जिसे ऐसा लगता है कि भाई जो बंदा निहत्ता हो ना उसे पकड़ के पेलने में बहुत दिक्कत होती है। खैर यहाँ पे भाई गन फाइट लेने चार बंदे उतर रखे थे, चारों की पेटी बन चुकी है, है ना। एक के तो भैया अंदर ही निहत्ता पेला, एक पे एक एम थी, एक लूट ही रहा था, एक भाई खिड़की से छलांग लगाने में तुले थे। तो हाँ चारों की पेटी बन चुकी है और गन भी अब ढंग की मिल चुकी है अपने को। अब यहाँ पे जैसे ही हमारी फाइट खत्म होती है ना, आगे भाई दूसरी स्क्वाड लड़ने लग जाती है आपस में। भैया शॉर्ट गन चल रहे हैं, एक बंदा आगे की तरफ भगा, उसकी ऐसी तैसी कर दी है मैंने हेल्थ की, लेकिन फिर भी वो बचे जा रहा है। तो मैं बोलता हूँ यार अब तो देखो, अब तो ढंग की गने भी हैं, घुस के ही पेलना पड़ेगा। तो हाँ आगे जा रहा हूँ और आपको पता है यार जब भी अंधा रस करते हैं तो फंस जाते हैं। तो हाँ यहाँ पे भी वही होने वाला है, एक कमरे में फंस जाएँगे क्योंकि दो स्क्वाड बैठी पड़ी है यहाँ पे। और मैं ये सोच के आया था कि भाई इस घर के छत के ऊपर बंदे हैं, लेकिन ये दो बंदे यहाँ नीचे कैंपिंग कर रहे थे। अब यहाँ पे आके इस घर पे मैं चार बंदे पेल चुका हूँ। किसकी टीम के ठिले हैं नहीं पता, क्योंकि भाई बंदे अभी भी जिंदा हैं, गोलाबारी दबा के हो रही है, ठीक है, फुटस्टेप दबा के आ रहे हैं, गोली चलने की आवाजें आने ही वाली हैं जल्द ही। और भाई नेट तो पूछो मत, मतलब जितना भी नेट इनकी जमा पूंजी होती है ना, सब कुछ ये इसी घर पे लुटा देते हैं। तो मैं हीलिंग वगैरह पोती रहा होता हूँ कि इतने में जो भी बचे कुचे नेट होते हैं इनके, ये डाल देते हैं यहीं पे। और जहाँ तक मुझे लगता है कि इन लोगों के अब नेट खत्म हो चुके हैं, है ना। अब देखो कोई सामने वाला बंदा नेट खत्म कर जाए तो वो क्या करता है, फ्लैंक वगैरह पेल के रस करने की कोशिश करता है। तो ये लोग भी कुछ ऐसा ही करने वाले हैं। तो मैं बोलता हूँ यार निकालो अपने एकेएम की लोहा साइट।
और हमारे भाई भी पीछे से फ्लैंक करके घूम के पीछे वाली खिड़की से अंदर घुस के पेलने की कोशिश करते नहीं यार, मतलब फुट स्टेप वगैरह दबा दबा के आते भाई, बिल्कुल चौड़ में भग रहे होते हैं। मैं बोलता हूँ यार ये बंदा इधर से आएगा सौ प्रतिशत गारंटी। तो मैं स्कोप खोल के बैठता हूँ, मैं बोलता हूँ भाई आओ और अपनी पेटी बनवाओ इधर। तो उस बंदे की पेटी बना दी। अब मैं दोबारा स्कोप खोल के बैठ जाता हूँ, है ना। लेकिन यार अब हर बार थोड़ी काम करेगा ये चीज। तो मैं बोलता हूँ यार यही टाइम है, आगे गोलियां चल रही है, पता नहीं किसे पेल रहे हैं ये लोग, घुस जाओ यहाँ अंदर। और ये गड़बड़ हो गई है यहाँ पे। अब हमारे भाई अपना खिड़की में चेहरा दिखा के गए हैं, तो यार दरवाजे से जरूर आएंगे। अब यहाँ पे मैं थोड़ा खुश टैप हो जाता हूं। मैं देखता हूं भैया बारह के हम्म, ये मजा टैप आ गया भाई, सबको पेल देंगे इस बार पोचंकी में, है ना। लेकिन फिर यार आपको पता ही है मेरा और नेट के क्या सीन चल रहे हैं आज भाई, गलत सीन, मतलब दुश्मनी भैया टॉप लेवल पे पहुंची हुई है। तो यहां पे भी कुछ गलत होता है।
ओ भाई।
और जैसी मैं ये चीज देखता हूं ना, मैं समझ जाता हूं यार अब मैं कुछ नहीं उखाड़ पाऊंगा। अब आपको वो टाइम तो पता ही होगा जब आप पेपर पूपर दे देते हो एग्जाम में, आपको पता है, आपको पता है आपने कुछ नहीं उखाड़ा है, कुछ नहीं लिखा है वहां पे। लेकिन जब रिजल्ट का टाइम आता है यार, थोड़ी सी उम्मीद होती है दिल पे कि भाई क्या पता गलती से, गलती से क्या पता पास हो जाओ, और नहीं होते, है ना। तो मेरे साथ भी सेम वही सीन होता है। नेट मेरे आंखों के सामने पड़ा होता है, मुझे पता होता है अंदर से कि भाई यहां से मैं कद्दू भी नहीं बचने वाला, फिर भी भगने की कोशिश करता हूं। वही यार वही सीन होते हैं, लेकिन बच नहीं पाता और सीधा ठिल के बिल्कुल नोक साइड पड़ जाता हूं बिल्कुल। लेकिन हमारे भाई दोनों बंदों को पेल देते हैं और अपन जिंदा है अभी भी, तो इससे ज्यादा क्या खुशी हो सकती है। बस पेपर वाले सीन में यार तुड़ान होती है दबा के, है ना। खैर वो सब छोड़ो यार, पोचंकी खाली हो चुका है एक आध बॉटों को छोड़ के। तो हाँ, किल और केडी बढ़ाने के लिए बॉट आ रहे हैं, तो अपना जो बचे कुचे किल हैं उन्हें पेल के निकालेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। और इसके बाद जा रहे हैं रोज। अब यहां पे रोझोक की पहाड़ी में आ चुके हैं, एक बंदे को दैड पैड नॉक कर दिया है और उसका साथी भैया कहीं से बाइसियन पटका रहा है, पूरी पचास गोली पटकाई उसने।
और मेरे ख्याल से यही था वो जो पीछे से बाइसियोन पटकाया जा रहा था, मतलब पचास जितनी भी गोलियाँ होती है भाई ने सारी चला दी। मेरे ख्याल से एक आध लगी, मुझे पक्का नहीं पता, लेकिन देखो नीचे एक बंदा नोक है, पीछे एक बंदा नोक है। तो मैं बोलता हूँ यार इनको तो बिल्कुल हलवे की तरह पेलेंगे, बिल्कुल मजाक में। और यही ये जो मजाक में सोच के जाने वाला हूं ना मैं, यही चीज फंसवा देती है यार, गलत ही सीन होने वाले, तैयार हो जाओ। और गाड़ी रोक के भी ऐसे घर पे घुसते हम, जो कि घर के नाम पे एक मजाक है, मतलब मजाक बोलना भी इज्जत करना हो जाएगा उसका। खैर यहाँ पे नीचे नॉक किया था, मैं सोचता हूँ यार पेटी बनाऊंगा, लेकिन ये तो रिवाइव हो चुका होता है। अब मेरे ख्याल से जिस बंदे ने रिवाइव दिया था उसकी हमने पेटी बना दी। अब देखो सीन क्या होता है कि जो हमारे लेफ्ट में जो वो रोजॉक की पहाड़ी होती है ना, वहां पे एक गाड़ी आ जाती है, वहां पे बंदे आ जाते हैं। तो मैं इस घर पे घुस पड़ता हूं, इस, इस कमरे में घुस पड़ता हूं। और इस कमरे में घुसना ना भाई एक बहुत बड़ी गलती होती है। मतलब देखो अभी आगे पे बंदे हैं, अभी पीछे राइट में भी बंदे आ जाएंगे, और रोजॉक की पहाड़ी में बंदे तो बैठे पड़े हैं ही हैं। और मुझे नहीं पता क्यों, लेकिन इन सबको ना, सबके सबको हमें ही पेलने की कोशिश करनी होती है, पता नहीं क्यों। तो यहाँ पे ठीपी भी लेना भी दिक्कतदायक हो जाता है यार, क्योंकि गोली हर तरफ से पड़ने वाली है। मतलब ये कमरा इतना छोटा है कि क्या ही बताऊं, कहीं कोने में भी बैठोगे तो भी गोली पड़ेगी। खैर ऊपर वाले बंदे आ चुके हैं, गोली गोली पेल ही रहे हैं, तो मैं आगे समोक बना देता हूं एक। और इससे पहले कि समोक खुलता और हम आगे घर पे रस करते, कोई साइड से सकारेल पटका रहा होता है हमारे।
अरे
और यहाँ पे ऐसे ही दिक्कतें कम हो रखी हैं कि ये लोग पीछे भी आ जाते हैं, है ना। मतलब भाई कितनी स्क्वाड आएंगी, एक सामने घर पे है, एक रोजोक की पहाड़ी में, अब कोई पीछे से भी पेल रहा है। तो मैं बोलता हूँ यार किसी एक को पकड़ो और पेटी बनाओ, नहीं तो यहाँ पे ना हमारी पेटी बनने वाली है इसी कमरे में।
मैंने सारे
अब जो पीछे से डीपी वगैरह पटका रहे होते हैं उनके दो बंदे मैं नॉक कर देता हूं। मैं बोलता हूं यार चाहे कुछ भी हो रस करो, मुझे फर्क नहीं पड़ता। अगर मुझे बग्गी में बैठते बैठते मेरी पेटी बन जाए कोई बात नहीं, लेकिन यार रस तो करना है, मैं नहीं रह सकता यार इस कमरे में, नहीं जाना ही होगा आगे की तरफ। तो बग्गी उठाता हूं और पहाड़ वाले मेरे ख्याल से दूसरी साइड जाके आगे वाले बंदों से लड़ रहे होते, तो मैं बोलता हूँ सही है यार, कम से कम बच तो गए। बग्गी यार रोकता हूँ, अंधा रस करता हूँ भाई आगे, अंधा रस, क्योंकि दो बंदे नौक है, रिवाइव रिवाइव जरूर चल रहा होगा। और मुझे ये दिखता है।
भाई इन लोगों की ना अपनी चौड़ थी बिल्कुल अलग लेवल पे। मतलब पहले ये लोग आते हैं पीछे से डीपी पटकाते हैं, हेल्थ की ऐसी तैसी कर देते हैं, उसके बाद ओपन में भगते हैं बिल्कुल खुला और नंगा, भाई ने कद्दू फर्क नहीं पड़ता। उसके बाद यार अपने ही चौड़ में यहाँ पे रिवाइव रिवाइव चल रहा होता है यार, ऐसे नहीं होगा यार। मतलब ठीक है हम फंसे हुए थे, लेकिन अब नहीं फंसे तो देखो तीन चार बंदों की एक ही जगह पे पेटी पड़ी है, क्या ही गलत सीन हुए इनके साथ। खैर अपन कम से कम निकल तो गए उस जगह से, क्योंकि वहां पे पेटी बनते टाइम नहीं लगता।
मारा था ना पोचिंकी में।
और अब ये कौन सी स्क्वाड के बंदे आगे भग रहे यार, मेरे समझ के पारे इतना दिमाग नहीं लग पाता एक गेम में। ठीक है तो वो भग गया, मैं बोलता हूँ भाई भगो, हम भी भग रहे हैं, मतलब यार भगो और भगने दो। लेकिन यार कुछ बंदे एक जोन के पहले से ही अंदर है तो वो कैसे भगने दे सकते हैं।
रोक मत रोक मत। रोकेगा। तो भाग।
अब देखो जो उस घर में बंदे बैठे उनसे लड़ाई लेने में बैठ जाता ना तो हमारी पक्का पक्का पेटी बनती, क्योंकि देखो हम लोग आ गए रोजॉक से, पर वहां पे जो दो तीन स्क्वाड और बैठी थी बची थी यार वो नहीं आए हैं, और हम लोग ओपन में गाड़ी रोकते यार वो लोग सीधा पेटी बनाते। तो मैं बोलता हूँ उन्हें नहीं पेल पाए, लेकिन कोई बात नहीं, यहाँ पे फ्लेयर चली है, बंदे चौड़ में बैठे आगे तो इन्हें पेलना होगा। तो गाड़ी ठोक ठाक करके आगे आ चुका हूं मैं। मुझे लग रहा होता है यार बंदे छत में बैठे होंगे, है ना, क्योंकि ज्यादातर टाइम यही होता है और वही होता है यार, जब भी ज्यादा दिमाग लगाते हो अपने साथ गलत सीन होते हैं, तो यहाँ पे भी होने ही वाले हैं मेरे साथ। अब भाई चाहे कुछ भी हो, कहीं पे भी रस करो, एक ना एक बंदा होता है जो नेट जरूर करता है, चाहे वो फटे या ना फटे, नेट जरूर होगा। तो वो भी एक नेट हो चुका है, पता नहीं किसने किया था, तो मैं सीधा अंदर घुसता हूं। अब मैं मजाक नहीं कर रहा, लेकिन जब मैं यहां अंदर घुसा ना और मुझे पता चला भाई इसी कमरे में बंदा है, मेरी फट के चार हो गई। मतलब भाई कैसे यहां पे कोई क्यों बैठेगा, मतलब क्या होता है ज्यादातर टाइम देखो गाड़ी भी ठुकी पड़ी है, मुझे लगा यार ऊपर ही होंगे बंदे, है ना, छत से भी फुटी स्टेप आ रहे थे, लेकिन हमारे भाई अंदर बैठे थे और इस बंदे को भी नहीं लग रहा था कि भाई मैं सीधा अंदर घुसूंगा यार, ऐसी मूर्खता बहुत ही कम होती है, लेकिन गलती में यार ठिल जाते, लेकिन अभी बच गए हैं।
पूरा कोई।
और हमने इन्हीं की ग्रोजा से, इन्हीं के फ्लेयर ड्रॉप वाली ग्रोजा से इन्हीं लोगों की पेटी बना दी।
मतलब ठीक है, एक ही बंदे को पेला, लेकिन हाँ और ऊपर से भाई ये जो बंदा इस कमरे में बैठा था उस पे ग्रोजा, मतलब एम फोर होता चलता यार, एक एम होता, बैरिल बुरिल एम सात छह तो कुछ भी होता भाई। भाई पे ग्रोजा थी, मतलब वो तो अच्छा हुआ भाई को ऐसा लगा कि यार इतना ढीठ कोई हो नहीं सकता कि सीधा अंदर घुसेगा, वो बंदा आगे ही देखता रह गया। मैं पीछे आ गया उसके कूद काद के और पेल दिया उसे। यहाँ पे गलत सीन हो जाते और यहाँ से निकल ही रहे होते हम कि भाई दोबारा से यहीं पे फिर से एक और गलत सीन हो जाते हैं।
गाड़ी आई। अबे ये किधर आ गया इधर आ गया।
Enemies ahead.
तो हम लोग आराम से जा ही रहे होते हैं ना, जोन की तरफ बढ़ ही रहे होते हैं कि भाई ऊपर से दो चार गोली चलती है। मैं बोलता हूँ ठीक है यार, इन्हें यहाँ पहाड़ पे ये रिज रुज पे रोक के ए डब्ल्यू एम से पेलेंगे, लेकिन यार ये लोग तो कहते हैं गाड़ी लेके चढ़ जाते हैं। और उसके बाद मेरी गाड़ी के बगल में एक बंदा चिपक रखा होता है, भाई मुझे भी नहीं पता उसे भी नहीं पता, मतलब वो बंदा मेरे टीममेट की पेटी बनाना चाह रहा होता है और मैं इसके टीममेट की पेटी बना रहा होता हूँ, है ना। वो तो अच्छा हुआ भाई, भाई ने बता दिया कि यार भाई बंदा है यहाँ पे, पेलो क्या कर रहे हो, पेटी बनेगी ऐसे तो। तो उन लोगों को पेल दिया, इस घर पे आ चुके हैं, जोन यहीं पे है। और अगर आप देख रहे हो तो यार मैंने ए डब्ल्यू एम उठा लिया, तो हाँ एडजस्ट उडजस्ट जल्दी होने वाले हैं बिल्कुल।
हेड पड़ा पीछे से इधर से।
Enemies ahead.
नाइस।
और यार इस बंदे को पेलने के लिए मैंने कहां कहां पर प्री फायर नहीं दिया, मतलब पहले दरवाजा फोड़ा, उसके बाद खिड़की पे प्री फायर, फिर साइड में प्री फायर, और आखिरकार बंदा ठिली गया। और इतने में ही ऊपर की साइड बंदे होते हैं ना, नीचे आ रहे हैं क्योंकि यार जोन आना ही पड़ेगा सबको, और पैदल आ रहे होते तो हाँ यार टाइम आ गया है गलती से हेडशॉट पेलने का इन्हें। और यार जो स्नाइपिंग की शुरुआत हुई वो हुई पत्तों में एडजस्ट करने से, मतलब उस पत्थर के पीछे एक बंदा छुपा होता है भाई, सामने आ गया पेड़ के पत्ते। मैं बोलता हूँ जो होगा होगा, पेलो गोली, और पत्ते में एडजस्ट करके बंदा नोक नोक हो जाता है। तो देखो भाई लोग यार, अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है अभी तक तो यार यही टाइम है, यही मौका है, पेल दो लाइक के बटन को, नीला टैप कर दो, है ना, एडजस्ट उडजस्ट कर दो, उस पर नीला कर दो बिल्कुल। और अब इसके बाकी टीममेट्स की बारी।
Okay, nice.
और यार देखो मैं इतना ढीठ हूं ना कि क्या ही बताऊं, मुझे पता है सामने पत्ते आ रहे हैं भैया, ठीक से कद्दू कुछ नहीं दिखेगा, लेकिन फिर भी मुझे यहीं से स्नाइपिंग करनी है। और किस्मत इस बार ऐसी चमकी कि भैया तीन शॉट लग गए, तीनों बार बंदे नॉक, है ना। तो मैं बोलता हूँ ठीक है यार, अब ज्यादा ढीठ होना भी सही नहीं है, हम आगे वाले घर पे आ जाते हैं। और देखो उन लोग पे गाड़ी भी नहीं है और जोन में तो वो कद्दू भी नहीं है, तो हाँ पेल के जरूर रहेंगे। और उतने में ही हमारे भाई का वॉइस ग्लिच हो जाता है कतई। तो देखो यार वो लोग फंसे पड़े हैं ना, भगने की दो बंदे कोशिश करते हैं, दोनों के दोनों की पेटी बना दी गई है। अब एक ही बंदा बाकी है उस पत्थर के पीछे, उसे भी जरूर पेलेंगे।
Thank you.
अब यहाँ पे थैंक यू क्यों बोला जा रहा है यार, मुझे कद्दू भी नहीं पता। मुझे इतना पता है कि भाई गलत सीन हो चुके हैं, क्योंकि भैया जब वॉइस ग्लिच होती है ना, बगैर माइक खेलना दिक्कत की बात हो जाती है बहुत। और इनका तीसरा और आखिरी बंदा भी भग के आने की कोशिश कर रहा होता है, तो उन तीनों के तीनों को मैं ग्रोजा से पेल चुका हूं सबको। अब बस एक ही बंदा बाकी है, है ना। लेकिन दिक्कत की बात यह है कि देखो अब जो मैं बोलूंगा हमारे भाई को कद्दू सुनाई नहीं देगा, और यार हमें तो कुछ सुनाई दे भी नहीं रहा है वैसे भी। तो भाई बात आ गई है भैया लिख लिख के बात करने पे। मतलब मैं बोलता हूँ यार स्मोक वगैरह कर लो, है ना, टाइप टूइप कर देता हूँ, that pad net नूड आगे फेंक देते हैं। एक ही बंदा बाकी है जो कि इसी साइड है, हमारे भाई देख चुके थे, लेकिन अब वो बंदा बन चुका है सांप। तो हाँ सांप का चक्कर मौत से टक्कर होने वाला है। और यहाँ पे इतनी कंफ्यूजन हो रखी है ना कि क्या ही बताऊं। हमारे भाई गाड़ी लेकर जाना चाहते हैं, मैं पैदल उसे पेलना चाहता हूं, और भाई क्या करे कुछ समझ नहीं आ रहा होता। तो मैं बोलता हूं यार बैठो इस गाड़ी में, जो होगा देखा जाएगा। लेकिन यार जैसे तैसे करके आखिरी बंदे को भी पेल देते हैं। मतलब जब हमारे भाई गाड़ी पे बैठे थे और मैं नंगा भग रहा था ना, मुझे लग नहीं रहा था कि भाई चिकन हो पाएगा, वो सांप दोनों को पेल जाएगा। लेकिन भाई जुगाड़ लगा के, जुगाड़ भिड़ा के पेल देते हैं जैसे तैसे, गाड़ी से ही भाई ग्रोजा पेलता हूँ उसके और चिकन चुकन हो जाता है। तो बस भाई लोग यार आज की वीडियो में इतना ही। बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। अगर आप यहाँ पे नए हो तो यार सब्सक्राइब करो और भी ऐसे ही गलत सीन, सस्ते हेडशॉट और सस्ती कमेंट्री के लिए। और यार तुम्हारा भाई डेली रिहो टीवी पे लाइव स्ट्रीम करता है और वहां पे अभी पोको का गिव अवे चल रहा है, तो वहां पे फॉलो करना मत भूलना यार। आओ साथ में खेलेंगे और स्ट्रीम पे कस्टम रूम्स खेलो और आपको पोको मोबाइल फोन जीतने का मौका मिलेगा। तो आज की वीडियो में इतना ही भाई लोग।